हमारे फैमिली फ्रेंड्स की तरफ है, तो इसीलिए बस मैं उठने बताया हुआ है कि मैं सहरी के टाइम यहाँ पे हम लोग सब रेडी हो चुके थे। गाड़ी में बैठ के हम लोग उथैम पे आए हैं। कि मैंने आपको बस ये दिखा दिया कि मैंने ये वाला ड्रेस पहना है, मरून और पिस्ता कलर का। टाइम ही ऊपर हो चुका हो, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बनाना हो ना तो उसके लिए पहले आपको मेडिकल अपना ऑनलाइन करवाना पड़ता है, अपना ब्लड टेस्ट वगैरह देना पड़ता है। बहुत ही सिंपल सी बनाई है बस। मैंने चना और की भूख लगी थी ना, फिर हमने वहाँ से फ्राइज़ और बर्गर वगैरह लिए थे। टाइम तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें, हमें भी। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं, खुशबाश। उम्मीद करते हैं आप सब भी बिल्कुल ठीक होंगे। तो जी आज खुशकिस्मती से वो दिन आया है पूरे रमज़ान में जब मैंने घर पे Iftar नहीं बनानी। आज हमारी Iftar हमारे फैमिली फ्रेंड्स की तरफ है, तो इसीलिए बस मैं उठी हूँ सो के, ज़ोहर की नमाज़ पढ़ी है, असर की नमाज़ पढ़ी और अपना बेडरूम वगैरह समेट लिया है। बाकी कुछ भी नहीं होता करने वाला, क्योंकि आपको मैंने बताया हुआ है कि मैं सहरी के टाइम सारे काम करके सोती हूँ। तो सिर्फ़ और सिर्फ एक बेडरूम होता है सेट करने वाला, जो मैं सो के उठती हूँ तो फिर उसी टाइम कर लेती हूँ। तो बस अभी मेरा दिल कर रहा था कि छोटी मोटी सी कोई स्किन केयर कर लें, क्योंकि बहुत दिन हो गए हैं, पूरा रमज़ान ही गुजर गया है, मैंने कुछ भी नहीं किया। तो बस मैंने सोचा था कि मैं ना बस जल्दी से हैंड पे और पाँव पे ब्लीच कर लेती हूँ। सबसे आसान हल यही होता है जब टाइम ज़्यादा ना हो आपके पास और आपने बस थोड़ी बहुत अपनी जो है ना वो स्किन को लशपश करना हो, तो सबसे अच्छा ऑप्शन यही होता है कि आप स्किन पॉलिश कर लें या कोई स्किन ब्लीच कर लें। यहाँ पे मुज़्ना मुझे देख के कह रही थी मम्मा बहू बनी हुई हैं, और ये मैंने ड्रेस निकाला था पहनने के लिए। जब मैंने इसको खोल के इस्त्री करने की कोशिश की है तो यहाँ पे देखें जी इतनी बुरी तरह से ये दाग लगा हुआ है ना, मुझे नहीं पता ये कहाँ से लग गया है। मैंने इसको अच्छी तरह से मल मल के वॉश किया, अभी आप देख रहे होंगे गीला ही है, तो ये फिर भी नहीं उतरा। अभी मुझे इतना अफसोस हो रहा है ना कि बस मैं क्या बताऊँ आपको। मैंने ये सोचा हुआ था ड्रेस पहन के जाने का, लेकिन फिर खैर मैं कोई और निकालूंगी, उसको ही अब प्रेस करूँगी। तो अभी जी यहाँ पे हम लोग सब रेडी हो चुके थे, गाड़ी में बैठ के हम लोग उथैम पे आए हैं, क्योंकि यहाँ से हमने कुछ फ्रूट और केक वगैरह लेना है जो उनके घर लेके जाएंगे। अभी आपको मैंने बिलाल भी दिखा दिया, मुज़्ना भी, और मैं अपने आप को दिखा रही हूँ आपको <laughs> गाड़ी में बैठ के। घर में इतना मुझे टाइम ही नहीं मिला कि मैं थोड़ा बहुत अपना कोई ड्रेस दिखा देती या जैसे तैयारी की है कुछ भी दिखा देती। तो खैर अभी मैंने आपको बस ये दिखा दिया कि मैंने ये वाला ड्रेस पहना है मरून और पिस्ता कलर का, और जी ये मैंने गोल्ड की सारी चीज़ें पहन ली हैं, क्योंकि आपको पता है मुझे ना आर्टिफिशियल बिल्कुल नहीं अच्छा लगता, बिल्कुल नहीं अच्छा लगता। कोई फ्री में भी देना फिर भी नहीं दिल करता मेरा पहनने को। मैंने बस सिंपल सी लाइट वेट सी जो चीज़ें हैं ना अपनी गोल्ड की, वो यहाँ पे पहन ली हैं, क्योंकि बस एक छोटी सी दावत के लिए हमने जाना है। कोई इतना बड़ा कोई वो तो नहीं है कि Iftar पार्टी वगैरह हो, कोई ऐसा कोई निज़ाम नहीं है। तो बस अभी हम लोग जा रहे हैं रास्ते में। आपको पता है आज ना बिलाल के बाबू ने हंसा हंसा के मुझे ऐसे जैसे पागल कर दिया। मेरी आंखों से ना इतनी ज़ोर ज़ोर से आंसू आना लग गए थे, इतना ज़ोर ज़ोर से मुझे हंसा रहे थे और ना इतनी फ़नी बातें करती है ना, एक तो हम लेट बहुत हो गए थे, दूसरी बात है कि इन्होंने ना मुझे हंसाया बहुत रास्ते में। मैं टेंशन ले रही थी कि यार ये ना हो हम जब पहुँचें तो अफ्तारी का टाइम ही ऊपर हो चुका हो, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जैसे ही हम इनके घर पहुँचे हैं ना तो बस उसी टाइम अज़ान हुई है। खैर हमने वहाँ पे बहुत ज़्यादा इंजॉय किया, बहुत सारी बातें की और माशाल्लाह माशाल्लाह खाना बहुत अच्छा था। उन्होंने हमें आते हुए पार्सल भी कर दिया था कि आप लोग ना घर पे जाके सहरी भी कर लेना, तो मेरे लिए बड़ी आसानी हो गई। <laughs> Iftar से जान छुड़ाते हुए मेरी सहरी से भी छूट गई थी। और इसके बाद हम लोग आए थे हॉस्पिटल, क्योंकि मैंने यहाँ पे अपना medical करवाना था। जो ड्राइविंग लाइसेंस बनाना हो ना तो उसके लिए पहले आपको medical अपना ऑनलाइन करवाना पड़ता है, अपना ब्लड टेस्ट वगैरह देना पड़ता है, ताकि ब्लड ग्रुप जो है ना वो देख लिया जाए कौन सा है, वही फिर वो जो लाइसेंस होता है ना उस पर मेंशन कर देते हैं। ये अल्लाह माफ़ करे इसलिए होता है कि कभी खुदा न खास्ता कोई हादसा हो जाए, अगर आपको ब्लड की ज़रूरत हो तो फ़ौरन आपके लाइसेंस से देख के आपको ब्लड दे दिया जाए ताकि आपकी जान को ज़्यादा ख़तरा ना हो। तो इसलिए ये ब्लड ग्रुप जो है ना वो लाइसेंस के ऊपर लिखा होता है। खैर यहाँ से अगला दिन हो जाता है। ये हमारी बिल्डिंग में ही रहते हैं अबू खालिद, सऊदी हैं वो। तो ये ना उनका अपना फार्म है खजूर का, तो उन्होंने माशाल्लाह हमें इतनी सारी वैरायटी में खजूरें भेजी हैं ना, हर साल वो हमें रमज़ान में खजूरें देते हैं हर साल। तो इस दफ़ा भी उन्होंने ना बहुत अच्छी खजूरें भेजी हैं। और मेरी सबसे फेवरेट ये वाली हैं जो सामने दो डिब्बों में नज़र आ रही हैं ना, ये मेरी सबसे फेवरेट हैं। खैर अभी यहाँ पे मैं Iftar बना रही थी। Iftar आज मैंने बहुत ही सिंपल सी बनाई है, बस मैंने चना चाट बनाई थी, बच्चों के लिए फ्राइज़ बनाए थे और साथ मैंने यखनी वाला पुलाव बना लिया था, क्योंकि आज मेरा जो है ना वो driving test था, तो इसलिए मैं चाह रही थी कि मैं बस रिलैक्स होके इजी होके जाऊं। वैसे भी इतने दिन के बाद मुझे ये अपॉइंटमेंट मिली है, तो मैं सोच रही थी कि यार जो मैंने सीखा हुआ है ना वो मैं भूल ही ना जाऊं। खैर अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे मेरा ड्राइविंग लाइसेंस जो है ना वो बनने के लिए जहाँ पे आपको पेपर वगैरह फिल करना पड़ता है, मैं वहाँ बैठी हुई थी। टेस्ट मेरा क्लियर हो गया था। लेकिन आपको मैं ना एक और चीज़ बताती हूँ, यहाँ पे इतना इजी नहीं है कि आपको ना ड्राइविंग अगर आती है तो आप बस लाइसेंस ले सकते हैं। आपके ड्राइविंग स्किल के साथ साथ वो आपकी कॉमन सेंस भी किस लेवल पे है बड़ी अच्छी तरह से चेक करते हैं। अगर आपने ये सारी बातें मेरे से पूछनी है ना कि क्या कुछ हुआ था वहाँ पे, तो आप मुझे कमेंट करना। इंशाल्लाह ईद के बाद ना फुर्सत में मैं आप लोगों के साथ ना वो सारी बातें शेयर करूँगी। खैर मैंने जो अपना लाइसेंस है ना वो दस साल वाला बनवाया ताकि बार बार ये झंझट ना करना पड़े हमें, दोबारा दोबारा मेडिकल टेस्ट करवाना और दोबारा दोबारा फ़ीस पे करना, इसीलिए मैंने एक साथ ही दस साल की फ़ीस पे कर दी है। और उसके बाद हम लोग ना इस शॉप में आए थे, यहाँ पे मैंने एक ना सुराख सुराख वाला वो देखा था, जो स्टीमर होता है ना वो वो मैंने ना दो तरह से यूज़ करने के लिए सोचा हुआ था। मैंने कहा मुझे ले के देना है आपने, जिस दिन मैंने driving test पास कर लिया ना, दोबारा हम लोग यहाँ पे आए driving test के लिए, उस दिन मुझे ले के देना है। तो वो मैंने इसलिए लिया है, एक तो उससे भलियाँ बड़ी अच्छी बन जाएंगी, दूसरा स्टीम वगैरह देनी हो तो वो भी। यहाँ पे मुझे दिखा रहे थे, कह रहे थे कि अपनी गाड़ी के लिए कोई भी आप ना यहाँ से कुशन वगैरह ले लो जो नीचे रख ले तो इंसान फिर बैठ के ना बड़ा इजी होके अपनी गाड़ी चला सकता है। तो ये भी यूज़ करते हैं, मुझे कह रहे थे आप भी देख लो। तो मुझे ना एक अच्छा लगा था, वो मैंने ले लिया था यहाँ से। आपको पता है मेरा आठ बजे के टाइम पे ना वो driving test था, लेकिन जब हम पहुँचे हैं तो वो डिले होके नौ बजे पे हो गया। तो हम लोग ना बस इतनी जल्दी में निकले थे घर से, जल्दी जल्दी में हमने Iftar की थी, नमाज़ पढ़ी और बस हम ना घर से निकल आए थे कि आज हम लोग लेट ना हो जाएं। पहले भी लेट हुए हैं तो काफ़ी ज़्यादा हमें फिर ख्वारी उठाना पड़ी है, बहुत देर से हमें टाइम मिला था, तो इसलिए फिर हम बहुत जल्दी पहुंच गए थे। और आपको पता है मुझे इतनी ज़ोर की भूख लगी थी ना, फिर हमने वहाँ से फ्राइज़ और बर्गर वगैरह लिए थे। और आप यकीन करें मैंने टेस्ट वो पास कर लिया है, लेकिन मेरी अभी तक टांगें कांप रही थी। घर भी आ गई हूँ ना, फिर भी मेरी टांगें इतनी ज़ोर से कांप रही थी और पेन भी बहुत हो रही थी। इसीलिए मेरे छोटे से बिलाल ने ये सारे काम करके दिए हैं, Iftar वाले सारे बर्तन बिलाल ने वॉश करके दिए। उसके बाद फिर मुझे बाहर से सारी सफाइयाँ करके दी, जो मैं रात के टाइम रोज़ करती हूँ ना, वो सारे काम बिलाल ने आज किए थे। खैर जी यही था आज का Vlog. I hope आप लोगों को अच्छा लगा होगा। इंशाल्लाह इसके बाद फिर अगले Vlog में मिलेंगे, वहाँ पे मैं आपको अपनी ईद की जो शॉपिंग वगैरह है ना वो सब दिखाऊंगी। तो उस टाइम तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें, हमें भी अपनी दुआ में याद रखें जी। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह।